सलाम भाइयों, सलाम। Welcome to cricket aur Paisa. Cricket aur Paisa channel ने जितनी हिट रिपोर्ट्स आपको आज तक दी हैं, हिस्ट्री के अंदर मैं भी देखता रहता था, अब नहीं देखता, अब टाइम नहीं है मेरे पास फालतू के टिपरों को देखने का, ढोंगी टिपरों को देखने का, दो नंबर टिपरों को देखने का, लोगों के माल खाने वाले टिपरों को देखने का, टेलीग्राम के बड़े बड़े ग्रुप बनाकर छोटी छोटी टिप देने वाले टिपरों को देखने का अब टाइम नहीं है। Cricket aur Paisa चैनल ने जितने विन्स आपको पिछले साल में और इस साल में दे दी हैं, हिस्ट्री में कोई माई का लाल पैदा होके नहीं देने वाला। हिस्ट्री में दी हंड्रेड आपको विनर बोला था, या तो ट्रेंट रॉकेट होगा या साउदर्न ब्रेव होगा, दोनों आपस में टकराए, साउदर्न ब्रेव विनर हो गया, ओपन टेलीग्राम पे दिया। वेस्ट इंडीज में जितनी भी सीरीज हुई, T20 हुई, अफ्रीका के ख़िलाफ़, ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, वेस्ट इंडीज जिधर भी खेला, आपको बताया कि क्या होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा। बंगाली वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी आपको बताया कौन क्या करेगा क्या नहीं करेगा। पीएसएल के जो एलिमिनेटर्स थे, फाइनल थे, सेमीफाइनल थे, वो भी आपको बताया। आईपीएल इतना धांसू जा रहा था कि कोरोना वायरस आ गया। किंग इलेवन पंजाब मुंबई के मैच में किंग इलेवन पंजाब पे अकेला बैठने वाला टिपर मैं, मुझे अभी भी याद है। चेन्नई वर्सेस मुंबई में 10 पैसे चेन्नई लग चुका है और मैं तब भी कह रहा हूँ कि पॉलर्ड खड़ा हुआ है, मैं तो हार नहीं मानने वाला अभी भी, बुकियों की वाट लगाने वाला टिपर। 60 पेटी प्लस में कैसे हुआ था ये आपको betting कोर्स के सीरीज़ के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बुकियों को मैंने नीलाम कैसे करना शुरू कर दिया, उनकी वाट कैसे लगाना शुरू कर दी भी। हालांकि बुकियों से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, बिजनेस है, हम सौदा करते हैं, वो सौदा लेते हैं और जो जीता है वो माल उठा लेता है। तो बुकियों को मार दूंगा, बुकियों को ये कर दूंगा, ये फजूल बातें हैं। बुकी बेसिकली आपको हराने के लिए नहीं बैठे, बुकी बेसी आपको वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं कि आप बेट कर सकें। बुकी से आप लोगों की कोई दुश्मनी नहीं है, सही है। दुश्मनी होनी चाहिए तो टिपरों से होनी चाहिए आपकी, जो आपका माल खाते भी हैं और आपको हराते भी हैं। सीपीएल आ चुका है, एक cricket सीजन की शुरुआत होने जा रही है। Cricket aur Paisa चैनल की पूरी भरपूर कोशिश है कि आप लोगों को Cricket aur Paisa ये पूरे cricket सीजन में मोटा माल जितवाए। जी हाँ, मेरे पेड मेंबरशिप भी है और फ्री के अंदर मैं आप लोगों को बहुत हेल्प करता हूँ, ये आप सभी जानते हैं।
पेड में ज़रा ज़्यादा आपको पता है कि ऑब्वियसली जिन लोगों ने पे किया हुआ है और टाइम इज़ मनी, जैसे गोरे गोरे का ये लफ्ज़ है टाइम इज़ मनी, लेकिन हमारे एशिया के अंदर, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर टाइम इज़ मनी नहीं है। यहाँ पे टाइम की खाल उतारी जाती है, साथ इंसान की भी उतारी जाती है, दोनों को तोल के, आधा काट के और उल्टा तोल के, गलत तोल के पैसा दिया जाता है। बाहर के मुल्कों में मंथली वेजेस नहीं है, सैलरी मंथ के हिसाब से नहीं मिलती है, वहाँ पे पर आवर के हिसाब से मिलती है। आप सभी जानते होंगे जो बाहर के मुल्क गए हुए हैं या रहते हैं, वहाँ पर वीडियो देख रहे हैं। न्यूजीलैंड से भी कई लोग देख रहे होते हैं, अमेरिका से बैठे, ऑस्ट्रेलिया से बैठे, यूके से बैठे कई भाई देख रहे होते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि भाई मैं अगर अपना टाइम पूरे मैच में आपको देने वाला हूँ, हर एक चीज़ पे गाइड करने वाला हूँ, जैसे वेस्ट इंडीज़ और पाकिस्तान के टेस्ट मैच में मैंने आपको अपनी बेट्स कॉपी कराई, जैसे मैंने घर प्लस किए, आप लोगों को भी आके वीडियो डाल के बता दिया कि भाई ऐसे घर प्लस कर लो। ऐसे रोज़ रोज़ नहीं होना, इतना मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं रोज़ रोज़ आ सकूँ। तो सीपीएल के बाद हमारे पास वर्ल्ड कप आ जाएगा, सॉरी आईपीएल आ जाएगा। 26 को सीपीएल, 19 को आईपीएल, 17 से हमें अक्टूबर से वर्ल्ड कप मिलने लग जाएगा। तो कमाल T20 सीज़न है, फंटर की मौत का सीज़न है, बहुत बुरा मारेंगे माफिया वाले फंटर को, ये मैं आपको बता दूं। जो जो फंटर नहीं भी खेलता अब कूद पड़ेगा बाजी में और आएगा सबको देख के कि भाई हम जीत के दिखाएंगे, और कुछ नहीं होने वाला। फंटर की मौत हुई है हमेशा से और वो होती रहेगी। लेकिन अगर आपने Cricket Aur Paisa चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, बेल को दबाया हुआ है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया हुआ है और व्हाट्सएप पे आप आ सकते हैं। अगर आपसे टेलीग्राम नहीं ज्वाइन होता तो आप मुझे व्हाट्सएप पे, मेरा नंबर तो है ना, उधर मैसेज करें, मैं आपको व्हाट्सएप का लिंक फॉरवर्ड कर दूंगा, वहाँ से ज्वाइन हो जाए। इतनी क्या टेंशन है। तो आप नहीं हारने वाले, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। 3-4 महीने लगातार आप पैसा कमाने वाले हैं मेरे साथ, ध्यान से। सीपीएल की पहली टीम मैंने जो निकाली है वो है Saint Lucia Kings. St Lucia जो थी उन्होंने अपना नाम बदला, किंग्स रखा और अपनी वर्दी का लोगो भी बदल लिया। जी हाँ, अब चलते हैं इनकी टीम की तरफ जल्दी से। हमें यहाँ पे ये कोई भाई हैं, इनकी तस्वीर भी नहीं है, एलियन और कदीम, ये देखते हैं क्या है क्या नहीं है। बहरहाल रॉस्टन चेस ब्यूटीफुल बैट्समैन, पाक क्या कहते हैं वेस्ट इंडीज़ की ज़माने बाद हिस्ट्री में अगर कोई टेस्ट का बैट्समैन आया है, कोई वनडे के अंदर बहुत अच्छा खेलना, स्लो खेलना, इनिंग्स को टाइम करके चलना, तो I think my favourite West Indies के अंदर टेस्ट cricket में इस वक्त रॉस्टन चेज है। रहीम cornwall, मोटे भाई जो हैं कमाल खेल रहे हैं, कमाल फॉर्म है। टेस्ट के अंदर बांग्लादेश को भी इन्होंने नाको चने चबा दिए थे अपनी बॉलिंग से ही। तो बॉलर भी हैं, ऑलराउंडर हैं और बैटिंग भी धुएंदार करते हैं ओपनिंग। ये इतनी डिटेल में आप जानते ही हैं कई लोग प्लेयर्स क्या करते हैं क्या नहीं, लेकिन इतनी डिटेल में मैं इसलिए जाता हूँ क्योंकि काफ़ी नए खिलाड़ी हर रोज़ मार्केट में उतरते हैं, तो उनकी मदद के लिए बताना पड़ता है कि कौन क्या है कौन क्या नहीं है। कॉरन कोटवाए नए खिलाड़ी फंटर भी हैं और नए खिलाड़ी ये कॉरन कोटवाए और कदीम जैसे भी हैं। ठीक है, इकतीस साल इनकी एज है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। और टिम डेविड नज़र आ रहे हैं जो कि बहुत ज़बरदस्त बाय है। इस वक्त टिम डेविड का जो तारा है वो लाहौर कलंदर में जो इन्होंने काम डाला था पीएसएल में, वो सभी को शायद याद ना हो, मुझे अच्छे से याद है कि टिम डेविड कमाल के बैट है। और टिम डेविड ने जो दी हंड्रेड के अंदर काम डाला वो भी कमाल का देखने वाला था। साउदर्न ब्रेव की टीम से थे, इनका छक्का मारने का स्टाइल जो है वो मुझे कमाल का लगता है। लंबा छक्के देने वाले प्लेयर हैं और छक्का दे के ऐसा छक्का कैसे लग रहा है टेप बॉल से खेलते हैं। मज़ा आता है टिम डेविड को देख के। सिंगापुर से बिलोंग करते हैं, अगर आप लोग नहीं जानते, सिंगापुर की टीम के प्लेयर हैं और ऐसा कमाल प्लेयर टिम डेविड उन्होंने निकाला। फिर आ जाते हैं मार्क दयाल। अब सीपीएल की अगर आप हिस्ट्री देखी जाए ना तो सीपीएल बेसिकली फंटर कभी भी नहीं जीत पाया। फंटर को हमेशा सीपीएल के स्टार्ट पे मैंने कहा है कि सीपीएल एक घोड़ा देता ही देता है बड़ा आपको, और एक घोड़े से मकसद ये है कि हर पांच मैच में एक घोड़ा आपको बड़ा मिलता है, तो वो पकड़ना काम होता है। क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के अंदर आपने कई ऐसे मैचेस देखे होंगे कि जैसे रसल का लास्ट मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सात बॉलों पे ग्यारह रन चाहिए, पूरा ओवर बीट कर गया, रसल बीट कर गया स्टार्क को, कुछ नहीं कर सके वो, हार गए मैच। इसी तरह मुझे आज भी वो क्या नाम है उसका, ब्रेंडन किंग की इनिंग याद है कि चार ओवर मोहम्मद इरफान के, जो लंबा पाकिस्तानी बॉलर है सत फुटिया, उसको चार ओवर में एक रन पड़ा, वो भी आखिरी बॉल पे। मुझे वो मैच पूरा याद है, मैं देख रहा था बैठा। चार ओवर में एक रन, नहीं तो जीरो रन थे, वो भी मिस टाइम होकर रन हो गया। तब भी वो पूरे दस ओवर तक कुछ नहीं कर पाए थे। ठीक है, ब्रेंडन किंग खड़ा रहा खड़ा रहा खड़ा रहा और एंड में आके मैच ही उड़ा दिया। इसी तरह डेरन ब्रावो का ट्रिनिडाड टोबैगो टीकेआर टीम है, उसके अंदर भी कई ऐसे मैचेस हुए, काफ़ी मैचेस ऐसे हुए हैं। मुझे आज भी याद है वो मैच क्रिस गेल का, वो मैं समझता हूँ वो मेरी हिस्ट्री का लाइफ का सबसे बड़ा मैच है, बहुत बड़ा माइनस था मैं, उसकी चर्चा मैं करूँगा जमीका की बारी आने दें। काफ़ी लोग सुन चुके हुए हैं, लेकिन जब भी कोई टूर्नामेंट आता है तो पुरानी यादें तो ताज़ा हो ही जाती हैं। जब भी ठंडी हवा और सर्द हवा चलती है, जैसे उनकी याद आ जाती है, या लता रफ़ी का कोई गाना लगे या कोई सोनू निगम गाए, तो कहीं ना कहीं दिल में प्रेम तो जाग ही उठता है। इसी तरह जब भी कोई सीरीज़ आती है काम की, तो पुरानी यादें खूबसूरत ताज़ा हो ही जाती हैं और साथ साथ भयानक भी हो जाती हैं। तो भयानक यादों से बचने के लिए Cricket Aur Paisa चैनल है। फेफ डुप्लेसी इंजर्ड है और पूरी कोशिश कर रहा है zouk के ये खेल खेले हमारे st lucia zouk नहीं रहे, अब ये किंग बन गए हैं zouk से, तो पूरी कोशिश है कि फेफ डुप्लेसी जो है वो खेलें। एंड्रे फ्लेचर यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, जो कि इनके घर के बैट्समैन हैं ओपनिंग के, और काफ़ी उम्दा फॉर्म में भी ये चल रहे हैं। वेस्ट इंडीज़ की cricket टीम में भी इनको शामिल किया गया है और साथ साथ इनकी इंक्लूजन जो है वो मेलबर्न स्टार में भी हमने इनके दो कैच देख लिए थे कमाल किस्म के। जेवियल गैलन, अच्छा अब ये जो छोटे छोटे प्लेयर है ना, इनको अब हमने छोटा नहीं समझना, क्योंकि ये इतनी को cricket खेल रहे हैं, इतनी को cricket ये छोटे प्लेयर खेल रहे हैं। Global T twenty, T ten, T ten, ऐसी ऐसी टी टेन हो ही जा रहे हैं कि डोमेस्टिक लेवल पे भी इनको इतना पिचों का अंदाज़ा हो गया है और इतने ये बड़े उसके अंदर से जो बेस्ट थे वो अब सीपीएल में ख़रीदे गए हैं। तो छोटा मत समझिएगा किसी को भी, गलती मत कर दीजिएगा कि कोई छोटा है यहाँ पर, कि इसको रन पड़ सकते हैं या ये आउट हो जाएगा। वो मैच की मुझे लगता है सीपीएल में ये जो टी टेन में प्रैक्टिसें कराई गई हैं, ये अननोन प्लेयर सीपीएल के घोड़े उड़ाने वाले हैं, ये अननोन प्लेयर्स मैच की शक्लें बदलने वाले हैं। Alzarri Joseph, Alzarri Joseph Mumbai Indian सभी जानते हैं कि इन्होंने जो सात विकटें ली थी वो आज तक किसी को भी नहीं भूली। भयानक था वो लम्हा फंटर के लिए जब एक साइड कोई भी मैच जब वन साइडेड हो जाए, कोई बॉलर चल पड़े या कोई बैट्समैन मारने लग जाए, तो फंटर की तो मौत वाक़ हो जाती है, क्योंकि 90% फंटर सिर्फ ट्रेड के लिए बैठे होते हैं, सिर्फ ट्रेड के लिए। 10% ही होते हैं जो नॉन कटिंग के लिए बैठे होते हैं, और आप ना नौ परसेंट लगा लें, और एक परसेंट मेरे जैसे होते हैं जो कि जहाँ माल मिले वहाँ पे हड़प करके भागते हैं। जी हाँ, ये सब सिखाऊंगा betting कोर्स में। सीपीएल आ रहा है, आईपीएल से पहले मैं चाहता था मैं आपको betting कोर्स की काफ़ी चीज़ें बताऊं, और अगर betting कोर्स किसी ने करना है, जिसको मैं कहता हूं कि गोल्डन betting कोर्स, जिधर मैं ट्रिक्स वीडियो में जो नहीं बताने वाला, कई लोगों के कमेंट है कि भाई आपने पहली वीडियो में इतना ख़ास नहीं बताया, लेकिन कई लोगों के लिए बहुत ख़ास था। वो जिन लोगों के लिए ज़्यादा ख़ास नहीं था ना, वो भाईजान मेरा वो पैकेज है गोल्डन मेंबरशिप का, जिधर मैं आपको कमांडो बनाऊंगा, जिधर मैं आपको मार्शल आर्ट्स cricket की सिखाऊंगा, उसके लिए फ़ीस देनी पड़ेगी।
सारी ज़िंदगी का मेरा जो टैलेंट है ना, वो प्लेट में रख के दे दूंगा ना, तो ना हज़म होगा ना समझ आएगा, और चोर टिपर फ़ायदा उठा के ले जाएंगे। उसके लिए फ़ीस देनी पड़ेगी। और हमेशा से मैं कहता हूँ, हमेशा से मैं कहता हूँ कि मछली किसी ने पकड़ी, वो कहाँ से निकली, फार्म से निकली, दरिया से निकली, कोई नहीं पता। वो कह देगा दरिया की है, होगी फार्म की, भुने गंदे तेल की, बेसन लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है क्या नहीं, आपके मेज़ पर आएगी तैयार करके प्यारे प्यारी सी लुक के अंदर। आप इंस्टाग्राम पे उसकी फ़ोटोएं लगाएंगे, Facebook पे लगाएंगे, और बाद में क्या है, गंद खा कर आ गए। इससे बेहतर है मछली खुद पकड़े भाई। टाइम लगता ज़रूर है, लेकिन एक बार मछली हाथ आ गई तो फिर खुशी का आलम जो होता है वो अलग होता है। betting कोर्स गोल्डन मेंबरशिप अगर आपको चाहिए हो तो उसके अंदर आपको वो वो चीज़ें बताने वाला हूँ जो मैं कभी किसी को नहीं बताऊँगा। हाँ जी, वो मैं उसी को बताऊँगा जो मेरी फ़ीस अदा करेगा। हर उस्ताद की एक फ़ीस होती है, स्कूल यूनिवर्सिटी में होती है ना, इस तरह आप कुछ भी दुनिया में सीखने जो उसकी एक फ़ीस होती है। मेरी भी एक फ़ीस है उसको सिखाने की, वो मैं तभी बताऊंगा। ओबड मुकाए समित पटेल, जी हाँ, समित पटेल एक अच्छी इंक्लूजन है, T20 में अच्छा खेल लेते हैं। और ओबड मुकाए जो है वो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से वैसे ही उनके अब फ्रंट लाइन बॉलर बन चुके हैं। फिर आ जाते हैं केमो पॉल। केमो पॉल भी आजकल आपको बाकी टीमों में बहुत नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी तक इन्होंने कोई ऐसी बड़ी इनिंग्स नहीं खेली है जो कि ड्यू है इनकी तरफ से। और कहीं ना कहीं ये टीम जो है ये शागिर्दी में खेलती है डेरेन सैमी के, और सैमी यहाँ पे हमें कहाँ पे नज़र आते हैं ये देखना पड़ेगा। जेवर रॉयल एक और बॉलर हमें नए नज़र आ रहे हैं, और यहाँ पे हमें उस्मान कादिर नज़र आ रहे हैं, पाकिस्तानी स्पिनर मुल्तान सुल्तान की तरफ से। पाकिस्तानी स्पिनर हैं अब्दुल कादिर के बेटे उस्मान कादिर, और कहीं ना कहीं 28 साल की एज है, कोई एज नहीं है। सीपीएल में अगर अपना नाम बना लिया तो बिग बैश के अंदर ये लड़का मुझे पता नहीं क्यों नज़र आता है। अगर ये लड़का सीपीएल में खेल गया, अच्छा अच्छी बॉल डाल गया, तो बिग बैश में बोली लग सकती है भाई आपकी। टाइम है आपके पास, पैसा बन सकता है आपका, जैसे Wahab Riaz ने बनाया, बहुत पैसा जोड़ा है Wahab Riaz ने, बहुत अमीर क्रिकेटर है, स्पोर्ट्स कारें इसके पास हैं। कभी ये निक्कर पहन के गली में खेल रहा होता था, ये मुझे पता है ना, ये चीज़ें मैं जो आपको बता रहा हूँ ये ऐसे नहीं बता रहा, ये आंखों देखी बातें हैं। Wahab Riaz, Wahab Riaz आपको पता ही है, नो बॉलों के उस्ताद रहे हैं, रन देने में उस्ताद रहे हैं, लेकिन रन देने वाला जो बॉलर और इतने टॉप फॉर्मेट में आ जाता है वो कहीं ना कहीं विकटें भी लेता ही लेता है, वो कहीं ना कहीं विकटें भी लेता है। फिर आ जाते हैं क्रेसिक विलियम्स। क्रेसिक विलियम्स भी एक slow left arm right arm sorry bowler हैं और इनका भी देखना पड़ेगा कि ये क्या है, इनके भी फ्यूचर का दी एंड ही नज़र आ रहा है मुझे, अगर इन्होंने इस साल सीपीएल में अच्छी कारकर्दगी ना अदा की। फिर जी ये हमारे अगर इनके टोटल स्क्वाड की बात की जाए तो रॉस्टन चेज तो चले मिडल ऑर्डर में कहीं आ जाते हैं चौथे पाँचवें नंबर पे। रहीम cornwall ओपन करेंगे और उनके साथ एंड्रे फ्लेचर ओपन करेंगे। किसी भी टीम के लिए इन दोनों को आउट करना मेरा नहीं ख्याल है इतना कोई भारी होने वाला है, इतना कोई मुश्किल होने वाला है। और कहीं ना कहीं अगर इन दोनों में से एक भी खड़ा रह गया तो दूसरी टीम की धुलाई भी होने वाली है। तो ये दोनों टॉप पे हमें ऑर्डर में नज़र आने वाले हैं। The middle order के अंदर अगर आप देखें फर्स्ट डाउन जो आने वाले हैं वो फैफ डुप्लेसी हमें नज़र आएंगे। उसके बाद हमें छठे रॉस्टन चेज, फिर छठे नंबर पे हमें नज़र आ जाएंगे टिम डेविड, फिर आएंगे हमें नज़र समित पटेल, शायद टिम डेविड से ऊपर आए क्योंकि हिटर हैं, केमन पॉल नीचे नज़र आएंगे और फास्ट बॉलर Wahab Riaz कब तक खेलते हैं कब तक नहीं खेलते। बॉलिंग लाइनअप अगर देखा जाए तो बैटिंग तो आपको गिना दी है। बॉलिंग लाइनअप के अंदर स्पिनर की बात की जाए तो Samit Patel can spin, Usman Qadir can spin. इतने बड़े स्पिनर के नाम नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि जब जिसने अच्छी बॉलिंग करनी हो तो वो बड़ा स्पिनर, छोटा स्पिनर बड़ा कैसे बनता है, एक अच्छा टूर्नामेंट से ही बनता है। और बाकी बात की जाए फास्ट की तो ऑबर्ट मुकाय और Wahab Riaz front line bowler इनके रहने वाले हैं with Kesrick Williams behind them. और जोवर रॉयल ये वो ये बात की कहानी है कि ये कहाँ पर इनको बॉलिंग मिलती है। देखने में इतनी बड़ी टीम नहीं है। पास रिकॉर्ड देखा जाए तो नल्ले पाओ पेजर है, बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस रही है Saint Lucia kings की। और मुझे भी यही लग रहा है कि इस साल शायद ये फ़िलहाल अभी शुरू नहीं हुए मैचेस, लेकिन अभी before the series start, tournament sorry start, मुझे ऐसे ही लग रहा है कि ये वो मैच जीतने वाले हैं जहाँ पे मार्केट लोड दूसरी टीम पे भरपूर बैठने वाला है। कहीं ना कहीं अल्जारी जोसेफ भी बॉलर है, बॉलिंग लाइनअप अच्छी है, बैटिंग लाइनअप भी बराबर है, लेकिन टीम का जो हॉन्टिंग चल रही है कि हम नहीं जीतेंगे, वो पिछले टूर्नामेंट्स में कब कभी नहीं जीते, वो कहीं ना कहीं इस टूर्नामेंट में बदलनी पड़नी है। टीम ऑन द पेपर देखी जाए तो सबसे कमज़ोर टीम आपको ये मिलेगी, लेकिन मैं किसी भी टीम को छोटा नहीं मानता। जिस तरह शाहरुख खान नहीं मानता ना कि कोई भी धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई मज़हब नहीं होता, इसी तरह Saint Lucia kings अपना नाम बदल के, अपना लोगो बदल कर आ रही हैं। बच के रहना रे बाबा, बच के रहना रे। मुझे इस टीम से उम्मीदें लगी हुई हैं Saint Lucia Kings से कि इस साल कप ये उठाएं ना उठाएं, लेकिन नाको चने चुबा देंगे बड़ी बड़ी टीम को। ये जहां मार्केट लोड दूसरी टीम पर अन्ने वाह बैठा अंधों की तरह माल लगा, वहां पर फिर ये बताएंगे cornwall, Fletcher, Tim David, Faf du Plessis, Usman Qadir, Wahab Riaz, Alzarri Joseph, Kesrick Williams, Obed McCoy के बेटा ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, आ गए हैं हम चोदने के लिए। तो चलता हूँ भाइयों अभी के लिए caribbean Premier League, welcome to Caribbean Premier League package निकल चुका है। व्हाट्सएप पे आप आके मुझसे राब्ता कर सकते हैं, पैकेज के बारे में पूछ सकते हैं। और टेलीग्राम नहीं ज्वाइन हो रहा, फ्री टिप टेलीग्राम पर ही आएगी, नहीं ज्वाइन हो रहा तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, अभी भी टाइम है। व्हाट्सएप पे मैसेज करें, टेलीग्राम लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लें, ठीक है। क्योंकि काफ़ी कमेंट्स मैंने पढ़े हैं जी, ज्वाइन नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। टेल, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाएगा, सिर्फ व्हाट्सएप पे मैसेज करें। अंडरडॉग्स हैं, लेकिन मुझे लगता है कि बड़ी बड़ी टीम को ये चक्कर देने वाले हैं, तो इस टीम पर नज़र रखिएगा। ये ना हो कि आप Cricket Aur Paisa और जेडके की बात ना माने और कहीं बहुत बड़ा माल हार जाएं इस टीम को छोटी टीम समझ कर। बच के रहिए जीगा, इस टीम से बच के रहिए जीगा। अभी के लिए चलता हूँ, बाकी भी टीम्स कोशिश मेरी पूरी है कि 26 से पहले अपलोड कर दूँ। खुदा हाफिज़।